फ्रेंड्स, आज का मेरा यह वीडियो रिलेटेड है उन लोगों से जो उत्तर प्रदेश से हैं, लॉ की पढ़ाई कर रहे हैं और भविष्य में प्रैक्टिस करना चाहते हैं। आप सभी के लिए यह जानना बहुत ही जरूरी है कि वकालत का लाइसेंस मिलने से पहले अब आपका एक Police Verification होगा, जो ठीक उसी तर्ज पर होगा जिस तर्ज पे पासपोर्ट जारी करते समय किसी भी व्यक्ति का होता है। 21 दिसंबर 2023 को एक केस की सुनवाई के दौरान Allahabad High Court ने ऐसा आदेश दिया है और इस बाबत दिशा निर्देश जारी करने के लिए स्टेट बार काउंसिल और उत्तर प्रदेश सरकार को कहा है। Allahabad High Court ने स्पष्ट रूप से कहा है कि कोई भी लॉ स्टूडेंट अगर वकालत के प्रैक्टिस के लिए आवेदन दे रहा है तो उसे लाइसेंस देने से पहले स्टेट बार काउंसिल को अब उसका Police Verification कराना होगा, उसके क्रिमिनल हिस्ट्री संबंधी जानकारी लेनी होगी। Police Verification के रिपोर्ट के आधार पर ही उस व्यक्ति को लाइसेंस जारी करना होगा। उक्त केस में ऑनरेबल Allahabad High Court के सामने यह बात आई कि एक व्यक्ति जिसके ऊपर 14 एफआईआर थे और 4 में वह कन्विक्ट भी हो चुका था, उसने अपने पूरे क्रिमिनल हिस्ट्री को छुपाते हुए वकालत का लाइसेंस प्राप्त कर लिया था। Allahabad High Court ने इस पर गंभीर चिंता जताई और कहा कि इस तरह के क्रिमिनल बैकग्राउंड के लोगों को वकालत के पेशे में आने से सख्ती से रोकना पड़ेगा। advocate एक्ट के प्रोविजंस भी इस तरह के व्यक्ति के वकालत के क्षेत्र में आने पे रोक लगाता है। इसलिए ऑनरेबल Allahabad High Court ने कहा कि जिस प्रकार पासपोर्ट जारी करने से पहले किसी भी व्यक्ति का Police Verification किया जाता है, ठीक उसी तर्ज पे जो भी वकालत के लाइसेंस के लिए एप्लीकेशन दे रहा है उसका सबसे पहले Police Verification होना चाहिए और उसके बाद ही स्टेट बार काउंसिल के द्वारा उसको लाइसेंस जारी किया जाना चाहिए। तो इस मामले में एक बात तो तय है कि उत्तर प्रदेश में अगर आप वकालत के लाइसेंस के लिए एप्लीकेशन दे रहे हैं और अगर आपने अपना कोई भी क्रिमिनल हिस्ट्री छुपाया है तो यह एकमात्र सफिशिएंट ग्राउंड होगा जिसके कारण आपका एप्लीकेशन जो है वह right away state bar council के द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और मुझे नहीं लगता कि इन तरह के मामलों में अगर आप कोर्ट में अपील भी करेंगे तो कहीं से आपको कोई भी रिलीफ मिल पाएगा। इसलिए अब Police Verification को देखते हुए न सिर्फ किसी भी प्रकार का क्रिमिनल हिस्ट्री बल्कि अन्य बातों में भी सावधानी बरतें और किसी भी प्रकार का गलत इंफॉर्मेशन अपने एप्लीकेशन में न भरें। जहां तक बात यह नियम लागू होने की है तो फिलहाल तो यह सिर्फ उत्तर प्रदेश में ही लागू होगा, क्योंकि ऑनरेबल Allahabad High Court के द्वारा यह निर्देश दिया गया है और यह निर्देश भी सिर्फ स्टेट बार काउंसिल और उत्तर प्रदेश सरकार को ही दिया गया है। लेकिन व्यक्तिगत तौर पे मुझे ऐसा लगता है कि यह Police Verification जो वकालत के लाइसेंस को प्राप्त करने से पहले होना है, Allahabad high court का यह ऑर्डर सिर्फ एक शुरुआत है। धीरे धीरे दूसरे स्टेट बार काउंसिल भी इसको फॉलो कर सकते हैं और हो सकता है कि bar council of india भी इस प्रोसीजर को फॉलो करे और पूरे देश में यह नियम लागू हो जाए कि वकालत का लाइसेंस प्राप्त करने से पहले उस व्यक्ति का Police Verification होना जरूरी है। बहरहाल ये तो भविष्य की बात है, लेकिन जहां तक इस नियम के उत्तर प्रदेश में लागू होने का सवाल है, मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको यह निर्णय कैसा लगा। आशा करता हूं मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thanks for watching.